Hello ladies, my name is Vinny and you are watching TheHopeStory. और आज का ये वीडियो जैसा कि आपको पता चल चुका है होने वाला है एक हेयर ट्यूटोरियल, जिसमें मैं आपको सिखाने वाली हूँ कि किस तरीके से आप छोटे बालों के साथ भी बना सकती हैं इंडियन ऑथेंटिक जूड़ा, जो कि आपको देगा एक टिपिकल इंडियन एथनिक लुक, जो बहुत काम आती है फेस्टिवल्स में, वेडिंग्स में, और आप बहुत ही आसानी से बना सकती हैं जूड़ा छोटे छोटे ट्रिक्स एंड हैक्स को यूज़ करके, जो कि मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी इस जूड़ा को बनाते हुए, सबसे पहले हम उन्हें देख लेते हैं, जिसमें सबसे पहले है इस किस्म का artificial juda. ये पीछे से कुछ इस तरीके से है। जितनी चीज़ें भी मैं आपको दिखाने वाली हूँ जो हम यूज़ करेंगे जूड़ा में, वो मैक्सिमम मैंने Amazon से मंगाई है। सबके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वैसे ये मार्केट में भी बहुत इजीली अवेलेबल है अगर आप इसे मार्केट जाकर लेना चाहें तो। ऐसे जूड़े में काफ़ी सारे स्टाइल्स आते हैं, कुछ ऐसे स्टाइल्स भी होते हैं जिनमें स्टोन्स लगे हुए होते हैं, आप वो भी ले सकती हैं। आपको सिर्फ ध्यान ये रखना है कि जो पीछे का बैक हो वो थोड़ा सॉलिड होना चाहिए क्योंकि आपके बाल छोटे हैं। और एक और किस्म का जूड़ा है आर्टिफिशियल, वो है ये, ये clutcher है। इसको मैं कहूँगी कि ये सबसे इजी होता है लगाने में, क्योंकि इसमें आपको बहुत ज़्यादा होल्डिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती यहाँ पे। तो अगर आपको इस किस्म का जूड़ा मिल जाए, क्योंकि मैं इसको ऐसे लंबाई में भी यूज़ करती हूँ और ऐसे हॉरिजॉन्टली भी यूज़ करती हूँ, तो ये भी बहुत अच्छा है जब भी आप डिफरेंट डिफरेंट किस्म के जूड़ा बनाना चाहें। कुछ इस तरीके के रफल्स जिसे हम कहते हैं, ये भी आपको Amazon पे मिल जाएंगे। आप अपने कलर से मैचिंग इन्हें ले सकती हैं। ये काफ़ी पुराने हैं मेरे, तो काफ़ी अच्छी कंडीशन में नहीं है, मैं भी नए ऑर्डर करने वाली हूँ। तो आप इस तरीके के भी बना सकती हैं अगर आप बहुत मेसी जूड़ा क्रिएट करना चाहती हूँ। और जूड़ा बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ ऐसा रबर, या आपके पास अगर इस तरीके का हो तो भी आप यूज़ कर सकती हैं, जो भी आप रेगुलर यूज़ में यूज़ करती हूँ। बाकी हमें चाहिए Pins. आप इस किस्म की Pins भी यूज़ कर सकती हैं या जो नॉर्मल Pins आती हैं वो भी यूज़ कर सकती हैं। मेरे को ये ज़्यादा कन्वीनियंट लगती हैं क्योंकि मेरा हाथ इनके ऊपर ज़्यादा सेट है। आप किसी भी किस्म के Pins ले सकती हैं। बाकी हमें जो चाहिए वो है इस तरीके की जूड़ा पिन। मुझे कभी इसकी ज़रूरत पड़ती है और कभी नहीं पड़ती है, क्योंकि पहले के कंपैरेटिवली मेरे बाल थोड़े से लंबे हो गए हैं, तो अब मुझे आजकल इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन फिर भी ये होना ज़रूरी है।
इसके बाद आती है हमारी ऐसी एक्सेसरीज़ जो आपकी मर्ज़ी है कि आप यूज़ करना चाहें या नहीं, जिसमें है artificial Gajra. इस तरीके का artificial Gajra, मैंने इस तरीके का एक फ्लावर भी लिया हुआ है, रेड फ्लावर। आजकल मार्केट में ब्यूटीफुल हेयर एक्सेसरीज़ आती हैं और ऐसी एक्सेसरीज़ आपकी इन्वेस्टमेंट है, ये कभी भी आउट ऑफ fashion नहीं होती। ये बेसिकली है तो रबर, ये जो दूसरा मैं आपको दिखा रही हूँ, लेकिन मैं इसे एज अ Gajra यूज़ करती हूँ। एक हेयर फिक्सर भी आपके पास होना चाहिए इस तरीके का। ये है loreal Paris का, इसका भी लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसको भी आप यूज़ कर सकती हैं जो भी आपके छोटे-छोटे बाल निकल जाते हैं, उड़े-उड़े दिखते हैं, उनको सेटल करने के लिए। तो सबसे पहले आपको अपने आगे के बालों को सेट करना है। जो भी हेयर स्टाइल आपके फेस शेप के अकॉर्डिंग आपको सूट करता हो उसे आप आगे से बना लीजिए। मैंने यहाँ पर साइड पार्टिंग की है क्योंकि ये मेरे ऊपर सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है। उसके बाद आपको अपने पीछे के बचे हुए बालों की बनानी है एक छोटी सी पोनी। आपके बाल जितने भी छोटे हों, जिस जगह पर भी आपके पास बालों में सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ है वहाँ पर आप छोटी सी एक चोटी बना लीजिए। अगर चोटी बनाने के बाद भी आपके बाल थोड़े से नीचे की तरफ बच जाते हैं तो उनको आप पिन से अच्छे तरीके से टक कर सकती हैं। इसके बाद आपको लेना है clutcher वाला जूड़ा और इसको डायरेक्टली उस चोटी के ऊपर लगा देना है। जितनी भी Pins आपने लगाई हैं वो सब इससे ढक जाएंगी, तो पीछे से आपकी चोटी का नीट होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। इसके बाद आप और हेयर एक्सेसरीज़ को भी ऐड कर सकते हैं। आप इसके ऊपर फ्लावर लगा सकते हैं या कोई Gajra लगा सकते हैं, और अगर आप चाहें तो इस जूड़े को थोड़ा ऊंचा भी बना सकते हैं और थोड़ा चाहें तो इसे गर्दन के ऊपर भी बना सकते हैं और आपका जूड़ा जो है वो रेडी है। और आपने देखा कि ये कितना सिंपल है। नेक्स्ट जूड़ा के लिए मैंने आगे के बालों को पीछे की तरफ ले लिया है, मैंने कोई भी मांग नहीं निकाली है और सिंपली अपने बालों की एक पोनी बना ली है। अगर आप जूड़े को ऊपर की तरफ रखना चाहते हो तो पोनी को ऊंचा रखिए और अगर आप नीचे की तरफ बनाना चाहते हैं अपना जूड़ा तो आप पोनी को नीचे की तरफ बनाइए। पोनी को बना लेने के बाद जितने भी मेरे एक्स्ट्रा हेयर्स निकल रहे हैं उनको मैंने अंदर टक किया है इस क्लिप के साथ। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस जूड़ा में हमारा जो नेक है वो काफ़ी विजिबल रहेगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट जूड़ा लेकर और पोनी के ऊपर लगाना है। आपकी जो पोनी है वो जूड़े के अंदर आ जानी चाहिए और आपका जो जूड़ा है वो रेडी हो चुका है। अब आप नेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं अपनी हेयर एक्सेसरीज़ को। मैंने गजरे को ऑलरेडी बांध कर रखा हुआ है तो मेरे लिए काफ़ी कन्वीनियंट रहता है इसको ऊपर से लगाना। गजरे के साथ साथ आप इस्तेमाल कर सकती हैं कुछ फ्लावर्स का। यहाँ पर मार्केट में सारे कलर्स के जो फ्लावर्स हैं वो अवेलेबल हैं और आप इस लुक को फिनिश कर सकती हैं अपने हेयर स्प्रे के साथ, उससे बहुत ही नीट लुक आएगा आपके जूड़े में।
और आप बिल्कुल रेडी हैं अपने जूड़ा के साथ, जिसको आप कैरी कर सकती हैं साड़ीज़ के साथ, हैवी सूट्स एंड अनारकलीज़ के साथ। ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। अगर आपके बाल लंबे भी हैं तब भी आप इन जूड़ा का इस्तेमाल कर सकती हैं। जब मेरे बाल लंबे थे मैं तब भी ऐसे artificial juda को काफ़ी इस्तेमाल करती थी। I hope आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंस्टाग्राम पे मुझे ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। मेरा आईडी है TheHopeStory ऑफिशियल और मैं जल्दी ही मिलने वाली हूँ आपसे एक और हेल्पफुल वीडियो के साथ। Till then keep going and keep growing.